हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand_Online_Classes में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand online class practice set one के बारे में। जैसा कि हमने आपको कल साठ ही प्रश्नों का एक प्रैक्टिस सेट दिया था, तो उसी प्रैक्टिस सेट के पहले के ट्वेंटी क्वेश्चंस के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे डिटेल से। तो आप लोग अपनी पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठिएगा और सभी पॉइंट्स जो जो भी मैं आपको बताता हूँ इन क्वेश्चन से रिलेटेड उनको भी नोट करते हुए चलिएगा तथा अपनी नोटबुक में नोट्स कंप्लीटली जरूर बनाइएगा। तो पहला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों पाजूधार। तो पाजूधार बुग्याल किस जनपद में स्थित है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, उत्तरकाशी, बागेश्वर, टिहरी और पिथौरागढ़। तो पाजूधार बुग्याल उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। साथ ही साथ उत्तरकाशी में हरकादून, केदारकांठा, मानिक, दयारा, देवदामिनी, केदारखर्क और कुश कल्याण बुग्याल भी स्थित हैं। तो अगर आप उत्तरकाशी जनपद के बुग्यालों को नोट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं पाजूधार बुग्याल, हरकादून बुग्याल, केदारकांठा बुग्याल, मानेक बुग्याल, दयारा बुग्याल, देवदामिनी बुग्याल, कुश कल्याण बुग्याल और केदारखर्क बुग्याल सभी कहाँ हैं? उत्तरकाशी जनपद में ही स्थित हैं। और बुग्याल क्या होता है दोस्तों? घास के मैदानों को ही बुग्याल कहा जाता है। ठीक है, अगला दूसरा प्रश्न है कि गेम फिश के लिए प्रसिद्ध ताल कौन सी है? तो आपके ऑप्शन है सतोपंथ ताल, भीम ताल, डोडी ताल और नौकुचिया ताल। तो गेम फिश के लिए प्रसिद्ध ताल है दोस्तों डोडी ताल। ठीक है, तो डोडी ताल गेम फिश के लिए प्रसिद्ध ताल है जो कि उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। साथ ही साथ आपको बता दूं दोस्तों, भीम ताल नैनीताल जनपद में स्थित है तथा नौकुचिया ताल भी नैनीताल जनपद में ही स्थित है। अब थोड़ा सा जान लेते हैं दोस्तों डोडी ताल के बारे में। तो डोडी ताल उत्तरकाशी जनपद स्थित छह कोनों वाला ताल है और इसी ताल के पास में स्थित है दोस्तों काणा ताल या फिर अंधा ताल। तो काणा ताल या फिर अंधा ताल यह दोनों भी कहाँ है? उत्तरकाशी जनपद में ही स्थित है। और डोडी ताल से ही दोस्तों भागीरथी की सहायक नदी असी गंगा का उद्गम भी होता है। तो डोडी ताल से ही भागीरथी की एक सहायक नदी है असी गंगा नदी, उसका भी उद्गम स्थल डोडी ताल से ही होता है। और दोस्तों गेम फिश या फिर मछलियों के लिए यह ताल बहुत प्रसिद्ध है और इस ताल में प्रमुख रूप से दोस्तों एक दुर्लभ प्रजाति की मछली होती है जो कि होती है ब्राउन ट्राउट प्रजाति की, तो वह इस ताल में ही पाई जाती है। जो तो दुर्लभ ब्राउन ट्राउट प्रजाति की मछली के लिए भी डोडी ताल हमारा काफ़ी फेमस है। तो दो क्वेश्चन हमारे हो गए। तीसरा क्वेश्चन है कि किस पवार शासक के काल में गुरु राम राय जी देहरादून पधारे थे? यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी पूछा गया है कि गुरु राम राय जी देहरादून कब पधारे थे। तो दोस्तों ऑप्शन है आपके फतेह शाह, प्रदीप शाह, भवानी शाह और प्रद्युम्न शाह। तो फतेहपति शाह के कार्यकाल में ही गुरु राम राय जी देहरादून पधारे थे, तो आपको यह नोट करना है। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि गुरु राम राय जी देहरादून कब पधारे थे? कुछ बुक्स में सोलह सौ निन्यानवे दिया गया है, कुछ बुक्स में सोलह सौ पिचहत्तर तथा कुछ बुक्स में सोलह सौ छिहत्तर दिया गया है। तो आपको मैं इसका डिटेल्स में थोड़ा सा बता देता हूँ कि दोस्तों गुरु राम राय जी देहरादून जो एक्चुअल में बता रहे थे, देहरादून सिटी में जहाँ पर आज का देहरादून स्थित है, वह बता रहे थे सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में, जो कि एक बार ड्राफ्टमैन में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और राइट आंसर दिया गया था सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी। लेकिन अगर देहरादून के क्षेत्र की बात करें तो सर्वप्रथम जब गुरु राम राय जी पंजाब से आए थे तो वह टोंस नदी के किनारे के एरिया में रहे थे, जो कि आए थे सोलह या फिर सोलह में। अलग अलग बुक्स में अलग अलग दिया गया है। तो आपको डायरेक्टली यहाँ पर याद यह रखना है कि गुरु राम राय जी देहरादून में कब पधारे थे? सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। और अगर पूछा जाएगा कि सर्वप्रथम कब आए थे तो सोलह या फिर छिहत्तर जो आपको ऑप्शन में मिलेगा वहाँ से आप इसे टिक कर सकते हैं। तो यह इंपॉर्टेंट है। और गुरु राम राय जी से संबंधित ही है एक दोस्तों झंडा मेला। तो झंडा मेला भी कहाँ लगता है? देहरादून में ही लगता है। और गुरु राम राय जी के देहरादून में डेरा डालने के कारण ही इसका नाम पहले देहरादून पड़ा और धीरे धीरे देहरादून चेंज होकर देहरादून में बदल गया। तो यह पॉइंट आपको याद रखना है। और कहाँ से आए थे यह प्रश्न ही पूछा जाता है, तो पंजाब से आए थे। अब देखिए फतेहपति शाह के बारे में, फतेहपति शाह के कार्यकाल में आए थे, तो थोड़ा सा इनके बारे में भी जान लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। फतेहपति शाह के कार्यकाल को दोस्तों गढ़वाल के राजवंशों के कार्यकाल का स्वर्ण युग भी माना जाता है। फतेहपति शाह परमार राजवंश के सैंतालीसवें राजा थे, जिनका टाइम पीरियड था सोलह से लेकर सत्रह सौ सोलह ईस्वी में। फतेहपति शाह ने ही दोस्तों गुरु राम राय जी को देहरादून के तीन गांव दान में दिए थे, जो कि थे खुड़बुड़ा, राजपुर तथा चामासारी, जिसका उल्लेख हमें फतेहपति शाह के दान दान पत्र में मिलता है। और फतेहपति शाह के ऊपर ही दोस्तों एक पुस्तक लिखी गई है, काफ़ी प्रसिद्ध एग्जाम में पूछी जा चुकी है, वह है फतेह प्रकाश पुस्तक। ठीक है, तो फतेह प्रकाश पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? रतन कवि के द्वारा लिखी गई थी, जो कि फतेहपति शाह के ऊपर है। और फतेहपति शाह दोस्तों एक ऐसा परमारवंशी राजा था जिसके दरबार में अकबर के समान नौ रत्न थे। यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया है कि किस परमारवंशी राजा के दरबार में अकबर के समान नौ रत्न थे, तो वह था हमारा फतेहपति शाह। साथ ही साथ दोस्तों इसका जो राज चित्रकार था फतेहपति शाह का, वह था मंगतराम। और भंगाड़ी का युद्ध, जो कि एग्जाम में पूछा गया है कि पांवटा के निकट भंगाड़ी का युद्ध किस किस के मध्य हुआ था, तो वह हुआ था गुरु गोविंद सिंह तथा फतेहपति शाह के मध्य। यह पॉइंट भी आपको नोट करना है। और दोस्तों इस युद्ध का या भंगाड़ी के युद्ध का जो हमें वर्णन मिलता है वो मिलता है गुरु गोविंद सिंह की एक पुस्तक है विचित्र नाटक नाम से, उसमें इसका हमें वर्णन मिलता है। और पांवटा के सभी भांगड़ी नामक स्थान पर यह हुआ था। इसकी प्रमुख विजयियों में है दोस्तों, उसने कुमाऊं में विजय प्राप्त करी, कुमाऊं के बैजनाथ क्षेत्र पर इसने विजय प्राप्त की। और बैजनाथ में ही एक स्थित गांव है दोस्तों गड़सार, तो गड़सार गांव को इसने भगवान बद्रीनाथ को भी दान में दिया था। और इसने फतेहपुर नामक नजर भी बसाया था। दूधातोली का युद्ध हुआ था इसके टाइम पे फतेहपति शाह और ज्ञानचंद के बीच पे, और होण देश के दावा राज्य पर भी इसने विजय प्राप्त करी थी। तो फतेहपति शाह के बारे में भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको नोट करने हैं। सैंतालीसवां राजा था, गढ़वाल का स्वर्ण युग कहा जाता है। फतेह प्रकाश पुस्तक रतन कवि ने लिखी, इसने गुरु राम राय जी को तीन गांव दान में दिए, नौ रत्न दरबारी थे इसके उसमें। और भंगाड़ी का युद्ध हुआ था, विचित्र नाटक रचना में इसका वर्णन मिलता है हमें। कुमाऊं विजय हुई, सिरमौर विजय, होण देश के दाबा राज्य पर विजय प्राप्त की इसने। और कुमाऊं में बैजनाथ जो कत्यूरी की राजधानी थी वहां पर इसने विजय प्राप्त करी। और गड़सार नामक गांव बद्रीनाथ को भी दान दिया, जो कि बागेश्वर में ही स्थित है। और दूधौली का युद्ध या फिर दूधा दुधाली का युद्ध फतेहपति शाह और ज्ञानचंद के ही मध्य हुआ था। तो अब हमने तीन क्वेश्चन बात कर ली। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि नेपाल के मांडलिक राजा मोहन सिंह थापा से संबंधित बास्ते ताम्रपत्र किस जनपद से प्राप्त हुआ है? तो नेपाल के मांडलिक राजा मोहन सिंह थापा से संबंधित बास्ते ताम्रपत्र हमें पिथौरागढ़ जनपद से प्राप्त हुआ है। तो यह क्वेश्चन भी आप जरूर नोट कर लीजिएगा। अब थोड़ा सा पिथौरागढ़ के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। पिथौरागढ़ क्षेत्र के उपनाम है सौर क्षेत्र, जौहार घाटी, पठार क्षेत्र, पठारीगढ़ तथा छोटा कश्मीर या फिर मिनी कश्मीर। ऐसा माना जाता है कि चौदहवीं शताब्दी में पिथौरागढ़ की स्थापना जो कत्यूरी राजा प्रीतम देव या फिर पृथ्वी शाही या फिर पृथ्वीपति के द्वारा की गई थी। तो पिथौरागढ़ के संस्थापक किसे माना जाता है दोस्तों? वो है कत्यूरी राजा प्रीतम देव या फिर पृथ्वी शाही। लेकिन एटकिंसन के अकॉर्डिंग दोस्तों, एटकिंसन के अकॉर्डिंग पिथौरागढ़ की स्थापना चंद सामंत पीरू गोसाई ने करी थी। तो यह पॉइंट भी आप याद करना है कि एटकिंसन के अकॉर्डिंग किसने करी थी? पीरू गोसाई ने। और अगर वैसे नॉर्मली पूछा जाए कि पिथौरागढ़ नगर को बसाने का श्रेय किसे जाता है या किस पिथौरागढ़ का संस्थापक किसे माना जाता है, तो कत्यूरी राजा प्रीतम देव या फिर पृथ्वी शाही को ही पिथौरागढ़ का संस्थापक माना जाता है। और इन्होंने यहाँ पर पहले एक पृथ्वीगढ़ नाम से किला बनाया था। तो यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है कि पृथ्वीगढ़ का किला कहाँ स्थित है, तो यह पिथौरागढ़ में ही स्थित है। साथ ही साथ पिथौरागढ़ में दोस्तों सीमलगढ़ का किला भी स्थित है, जिसे वर्तमान में लंदन फोर्ट नाम से जाना जाता है सीमलगढ़ के किले को। और किसके द्वारा इसका निर्माण कराया गया था? गोरखाओं के द्वारा कराया गया था। पिथौरागढ़ के बारे में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि ब्रिटिश काल में पिथौरागढ़ को British Pargana of Sor and Johar नाम से भी जाना जाता था। तो यह प्रश्न भी नोट करिएगा आप कि British Pargana of Sor and Johar किस क्षेत्र का नाम है, पूछा जाता है तो पिथौरागढ़ का। और पिथौरागढ़ जनपद कब बना? 24 फरवरी 1960 को पिथौरागढ़ जनपद बना। सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जिला है उत्तराखंड में कौन सा? पिथौरागढ़, क्योंकि यह नेपाल तथा चीन या तिब्बत दोनों के साथ अपनी प्राकृतिक सीमा या अंतर्राष्ट्रीय सीमा का साझा करता है, इसलिए सर्वाधिक प्राकृतिक सीमा वाला जनपद है हमारा या सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला जनपद है हमारा पिथौरागढ़ जनपद। तो ये थी पिथौरागढ़ जनपद के बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी। अगला प्रश्न है हमारा कि जड़ भरत नामक मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो जड़ भरत मंदिर हमारा उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी वर्तमान में दोस्तों यह मंदिर टूटी फूटी अवस्था में है और ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर का जीर्णोद्धार नहीं कराया गया है। उत्तरकाशी जनपद में दो और प्रमुख जनपद स्थित है, मंदिर स्थित है दोस्तों हमारे, वो है विश्वनाथ मंदिर और परशुराम मंदिर। यह मंदिर मैं आपको क्यों बता रहा हूँ उसके बारे में आपको बताता हूँ मैं कि दोस्तों विश्वनाथ मंदिर और परशुराम मंदिर से ही जो परमार राजाओं की वंशावलियां भी मिली हैं। तो परमार राजाओं में प्रदीप शाह से लेकर सुदर्शन शाह तक की वंशावलियों का वर्णन मिलता है हमें कहाँ से? विश्वनाथ मंदिर व परशुनाथ वो परशुराम मंदिर से, ठीक है। तो यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पूछा जाता है कि परमार राजाओं की वंशावली कौन कौन से मंदिरों से प्राप्त हुई है? तो विश्वनाथ मंदिर और परशुराम मंदिर, जिसमें प्रदीप शाह से लेकर सुदर्शन शाह तक के राजाओं के बारे में बताया गया है। और जड़ भरत मंदिर भी उत्तरकाशी जनपद में ही स्थित है। साथ ही साथ उत्तरकाशी जनपद कब बना इसके बारे में भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो 24 फरवरी 1960 को उत्तरकाशी जनपद बना था, ठीक है।
उत्तरकाशी का प्राचीन नाम है बाड़ाहाट या फिर बाराह। तो बाड़ाहाट का संबंध किस क्षेत्र से है? उत्तराखंड Pcs 2016 में पूछा गया था। तो उत्तरकाशी जनपद का ही प्राचीन नाम है बाड़ाहाट या फिर बाराह। उत्तरकाशी में ही स्थित है दोस्तों दो प्रमुख धाम, चार धामों में से गंगोत्री और यमुनोत्री। तो यह पॉइंट भी आप याद कर लीजिएगा, गंगोत्री और यमुनोत्री दोनों उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। साथ ही साथ गोमुख, जहां से गंगा नदी का उद्गम स्थल माना जाता है, वह भी उत्तरकाशी में ही स्थित है। गंगोत्री के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि गंगोत्री मंदिर का निर्माण किसने कराया था, यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। तो अमर सिंह थापा द्वारा गंगोत्री मंदिर का निर्माण कराया गया था। वहीं यमुनोत्री मंदिर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था, यह पूछा जाए तो प्रताप शाह द्वारा यमुनोत्री मंदिर का निर्माण कराया गया था। तो यह दोनों पॉइंट आप जरूर नोट करते हुए चलिएगा। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों कि राज्य से किस जनपद में विधानसभा सीट आरक्षित नहीं है? तो ऑप्शन है चंपावत, रुद्रप्रयाग दोनों या फिर नैनीताल। तो राज्य के चंपावत तथा रुद्रप्रयाग इन दोनों जनपदों से कोई भी विधानसभा की सीट आरक्षित नहीं है। चंपावत तथा रुद्रप्रयाग दोनों जनपद में दो दो विधानसभा की सीटें स्थित है दोस्तों। और उत्तराखंड में सबसे कम विधानसभा वाली जनपद हैं हमारे तीन, चंपावत, रुद्रप्रयाग तथा बागेश्वर। सभी तीनों जनपदों में विधानसभा की दो ही सीटें स्थित हैं और इन दो सीटों में भी दोस्तों बागेश्वर, चंपावत और रुद्रप्रयाग जनपद में कोई भी सीट आरक्षित नहीं है। तो यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर लीजिएगा कि राज्य से किस जनपद से विधानसभा सीट आरक्षित नहीं है। तो चंपावत और रुद्रप्रयाग दोनों जनपदों से विधानसभा की सीट आरक्षित नहीं है। और सबसे कम विधानसभा सीटों वाले जिलों में भी चंपावत, रुद्रप्रयाग और बागेश्वर आते हैं। वहीं पूछा जाएगा कि सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है, तो वह है हरिद्वार, जहां पर ग्यारह विधानसभा सीटें स्थित हैं। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही होगी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी नोट करते हुए चलें। अगला प्रश्न है कि आशीर्वचन नामक रचना के रचनाकार कौन है? ऑप्शन है मनोहर श्याम जोशी, शेखर पाठक, लीलाधर जगोड़ी और शेखर जोशी। तो शेखर जोशी है दोस्तों आशीर्वचन नामक रचना के रचनाकार। अब शेखर जोशी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं कि शेखर जोशी का जन्म दोस्तों 1932 में अल्मोड़ा जनपद में हुआ था और इनके कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जैसे कोसू का घरवार, साथ के लोग, नौरंगी बीमार, मेरा पहाड़, पेड़ की याद और हलवाहा। तो अगर आप नोट करना चाहते हैं तो कर लीजिएगा। शेखर जोशी का जन्म 1932 अल्मोड़ा में हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं कोसू का घरवार, सत्य के लोग, नौरंगी बीमार, मेरा पहाड़, पेड़ की याद और हलवाहा, साथ ही साथ आशीर्वचन। तो यह आप नोट करते हुए चलें। अगला प्रश्न है आठवां कि खिचड़ी भोज का संबंध किस जनजाति से है? तो खिचड़ी भोज का संबंध है दोस्तों सौका जनजाति से। तो इसका ऑप्शन है ए राइट आंसर होगा इसका। सौका दोस्तों भोटिया जनजाति की एक उपजाति भी मानी जाती है। तो भोटिया जनजाति की उपजाति के रूप में सौका जनजाति को जाना जाता है, जिसका संबंध है खिचड़ी भोज से। अब थोड़ा सा इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों, जनजाति से संबंधित कि उत्तराखंड में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है, तो वह है थारू, ठीक है। और सबसे कम जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है, तो वह है दोस्तों राजी जनजाति। तो यह दोनों प्रश्न भी आपको याद रखने हैं कि उत्तराखंड में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है हमारी थारू जनजाति और सबसे कम जनसंख्या वाली जनजाति है राजी जनजाति। अब आप लोगों में से कुछ लोगों का कहना होगा कि सर सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति तो थारू नहीं होकर जौनसारी है, तो आपको मैं बता दूं कि आयोग ने इसका आंसर थारू राइट माना है, तो आप लोग भी थारू के साथ ही जाना ज़्यादा बेटर रहेगा, तो इसलिए इसमें कन्फ्यूजन ना होइएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा कि मौला देवी किसके बचपन का नाम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मौला देवी जिया रानी के बचपन का नाम है, जिन्हें बचपन में मौला देवी पुंडीर नाम से भी जाना जाता था। साथ ही साथ दोस्तों जिया रानी को पिंगला या फिर प्योला नाम से भी जाना जाता है। तो पिंगला तथा प्योला किसका उपनाम है, यह प्रश्न ही पूछा जा सकता है, तो वह है जिया रानी का। साथ ही साथ कुमाऊं की लक्ष्मीबाई भी जिया रानी को ही कहा जाता है। तो जिया रानी के बारे में आपको तीन फैक्ट्स याद रखने हैं। इनके बचपन का नाम है मौला देवी पुंडीर, पिंगला तथा प्योला भी इनको ही कहा जाता है तथा कुमाऊं की लक्ष्मीबाई भी जिया रानी को ही कहा जाता है। कहीं कहीं दोस्तों जिया रानी को कत्यूरियों की कुलदेवी भी कहा जाता है। वैसे कत्यूरियों की कुलदेवी के रूप में माँ नंदा या फिर कोट ब्राह्मरी देवी प्रसिद्ध है, लेकिन अगर यह दोनों ऑप्शन में ना हो तो आप जिया रानी को भी कत्यूरियों की कुलदेवी के रूप में जान सकते हैं। अब थोड़ा सा जिया रानी के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों कि जिया रानी मेला या फिर जिया रानी गुफा कहाँ स्थित है, तो यह रानी बाग हल्द्वानी नैनीताल जनपद में स्थित है। तो जिया रानी मेला या जिया रानी गुफा कहाँ है, तो रानीबाग में जिया रानी मेला भी लगता है और जिया रानी गुफा भी रानीबाग में ही स्थित है। जिया रानी दोस्तों कत्यूरी राजा पृथ्वी शाही या फिर पिथौरा उनकी पत्नी थी। तो जिन पिथौरा ने या पृथ्वी शाही ने पिथौरागढ़ जनपद की स्थापना करी थी या पिथौरागढ़ नगर को बसाया था, उनकी ही पत्नी थी दोस्तों जिया रानी। जिया रानी के बारे में एक प्रमुख फैक्ट भी है दोस्तों कि रानीबाग का युद्ध, रानीबाग का युद्ध किसके किसके मध्य हुआ था, तो तैमूर लंग व जिया रानी के मध्य रानीबाग नामक स्थान पर रानीबाग का युद्ध हुआ था, तो जिसमें रानी जिया रानी की विजय हुई थी। तो यह पॉइंट भी आपको नोट करना है कि रानीबाग का युद्ध रानीबाग नैनीताल जनपद नामक स्थान पर हुआ था तैमूर लंग और जिया रानी के बीच, जिसमें जिया रानी ने विजय प्राप्त करी थी और यह पृथ्वीपाल या फिर प्रीतम देव इनकी पत्नी थी। ठीक है, एक और फैक्ट बता देता हूँ आपको मैं कि दोस्तों जिया रानी या फिर मौला देवी या मौला देवी पुंडीर, इनके पुत्र का नाम था दुलाशाही। ठीक है, और दुलाशाही के ही पुत्र हुए मालूशाही। मालूशाही का संबंध भी कत्यूरी राजवंश से ही है और मालूशाही के बारे में आपने सुना ही होगा राजुला मालूशाही की प्रसिद्ध प्रेम कथा। उत्तराखंड की सर्वोत्कृष्ट प्रेम कथाओं में राजुला मालूशाही की प्रेम कथा का जिक्र होता है, जो कि कत्यूरी राजवंश से ही संबंधित है। ठीक है, आप कह सकते हैं कि मौला देवी पुंडीर के ही पोते थे मालूशाही। अगला प्रश्न है कि पेशावर कांड के बागी सैनिकों की तरफ से किसने वकालत करी थी? तो पेशावर कांड के जो बागी सैनिक थे उनकी तरफ से वकालत करी थी दोस्तों मुकुंदी लाल ने, लेकिन वह यह केस हार गए थे, जिसकी वजह से मुकुंदी लाल की काफ़ी आलोचनाएं भी करी गई थी। तो मुकुंदी लाल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मुकुंदी लाल का जन्म हुआ था दोस्तों चौदह अक्टूबर अठारह सौ पिचासी ईस्वी को चमोली में। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों मुकुंदी लाल को गढ़वाल कांग्रेस के संस्थापकों में भी जाना जाता है। तो यह पॉइंट भी आप जरूर नोट करें, मुकुंदी लाल को गढ़वाल कांग्रेस के संस्थापकों के रूप में भी जाना जाता है। साथ ही साथ गढ़वाल में कुली बेगार, कुली उतार तथा कुली उतार प्रथा आंदोलन का अंत करने के रूप में भी बैरिस्टर मुकुंदी लाल को जाना जाता है। बैरिस्टर मुकुंदी लाल से ही संबंधित एक सब प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है बार बार कि दोस्तों मौलाराम के चित्रों को दुनिया के सामने रखे जाने का श्रेय किसे दिया जाता है। अभी हाल ही में 28 अक्टूबर को एक एग्जाम हुआ था, उसमें यह प्रश्न पूछा गया था कि मौलाराम के चित्रों को दुनिया के सामने किसने रखा, तो वह रखा दोस्तों बैरिस्टर मुकुंदी लाल ने। इन्होंने मौलाराम के ऊपर काफ़ी पुस्तकें भी लिखी, जैसे कि some notes on Maularam, Garhwal paintings, Garhwal school of paintings, यह प्रमुख तीन पुस्तकें थी इनकी मौलाराम के ऊपर। तो अगर आप नोट करना चाहते हो तो कर लीजिएगा। सम नोट्स ऑन मौलाराम किसकी पुस्तक थी? मुकुंदीलाल की। गढ़वाल पेंटिंग्स मुकुंदीलाल की और गढ़वाल स्कूल्स ऑफ पेंटिंग्स भी मुकुंदीलाल की ही पुस्तक थी। और मुकुंदीलाल दोस्तों एक स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, कलाविद थे और साथ ही साथ पत्रकार भी थे। तो यह पॉइंट थे मुकुंदीलाल से संबंधित। अब थोड़ा सा जान लेते हैं हम पेशावर कांड के बारे में। तो पेशावर कांड की घटना हुई थी दोस्तों तेईस अप्रैल 1930 को, ठीक है। तो 23 अप्रैल 1930 को पेशावर कांड की घटना हुई थी और पेशावर कांड के नायक के रूप में जाना जाता है वीर चंद्र सिंह गढ़वाली को। तो यह पॉइंट भी आप नोट कर लीजिएगा, जो कि दोस्तों गढ़वाल राइफल्स के दो बट्टा अट्ठारह टुकड़ी के सदस्य थे। तो यहाँ से लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं कि पेशावर कांड का नायक वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, पेशावर कांड की घटना कब हुई थी? 23 अप्रैल 1930 को। और वीर चंद्र सिंह गढ़वाली गढ़वाल राइफल्स की कौन सी टुकड़ी के सदस्य थे या कौन सी टुकड़ी ने पेशावर कांड में अहम योगदान दिया था, तो वो था दो बट्टा अठारह टुकड़ी ने। यह प्रश्न भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। इस घटना में दोस्तों हुआ यह कि 23 अप्रैल 1930 में दो बट्टा अठारह गढ़वाल राइफल्स के सैनिकों ने निहत्थे अफगान स्वतंत्रता सेनानियों पर गोली चलाने से मना कर दिया था। इसी कारण यह घटना पेशावर कांड के नाम से भी जानी जाती है और पेशावर नामक स्थान पर यह घटना घटित हुई थी। इसी घटना से प्रेरित होकर दोस्तों मोतीलाल नेहरू जी ने 23 अप्रैल को संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की भी घोषणा करी थी। तो यह पॉइंट भी आपको नोट करते हुए चलने हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। अगला प्रश्न है कि किस नदी को दुसांध गाड़ के नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों पश्चिमी रामगंगा को दुसांध गाड़ के नाम से भी जाना जाता है। यह पॉइंट आपको नोट करना है। अब पश्चिमी रामगंगा गंगा की एक सहायक नदी है दोस्तों, जिसका उद्गम दूधातोली श्रृंखला से होता है और यह पौड़ी के कालागढ़ नामक स्थान पर गंगा प्रदेश से बाहर हो जाती है, ठीक है। और उत्तराखंड में इसकी लंबाई है 155 किलोमीटर। तो यह पॉइंट आपको याद रखने हैं कि दुसांध गाड़ या फिर पश्चिमी रामगंगा जो कि गंगा की सहायक नदी है का उद्गम हुआ था दूधातोली श्रृंखला से और पौड़ी के कालागढ़ नामक स्थान से यह राज्य से बाहर हो जाती है और इसकी लंबाई है राज्य में 155 मीटर। तो यह पॉइंट आप जरूर नोट करते हुए चलें। अगला प्रश्न है बारहवां कि नंदा देवी के आरोहण का प्रथम प्रयास लॉन्ग स्टॉप द्वारा किस वर्ष से किया गया था? तो यहाँ से दो प्रश्न बनते हैं कि नंदा देवी के आरोहण का प्रथम प्रयास किसके द्वारा किया गया दोस्तों? लॉन्ग स्टॉप के द्वारा। और कब किया गया था? यह प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है। तो किया गया था उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट होगा कि 1905 में लॉन्ग स्टॉप द्वारा नंदा देवी आरोहण का प्रथम प्रयास किया गया था। अब देखिए बात करते हैं थोड़ा सा नंदा देवी पर्वत के बारे में। नंदा देवी पर्वत चमोली जनपद में पड़ता है दोस्तों, और राज्य की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला या फिर सबसे ऊंची पर्वत चोटी है हमारी नंदा देवी पर्वत, और इसकी ऊंचाई है दोस्तों 7817 मीटर। तो यह पॉइंट भी आप जरूर नोट करते हुए चलें कि राज्य की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है, नंदा देवी है, और नंदा देवी पर्वत की ऊंचाई है 7817 मीटर, चमोली जनपद में पड़ती है। सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था इस पर चढ़ने का, तो लॉन्ग स्टॉप ने किया था, कब, 1905 ईस्वी में। अगला प्रश्न है दोस्तों कि मई कोटली हिमनद किस जनपद में स्थित है? तो मई कोटली हिमनद हमारा बागेश्वर जनपद में स्थित है। इसी हिमनद को दोस्तों मैकतोली हिमनद या फिर मैकतोली ग्लेशियर के नाम से भी जाना जाता है। अब थोड़ा सा बात करते हैं मैकतोली नाम क्यों पड़ा या मई कोटली इसका नाम क्यों पड़ा। तो एक अंग्रेज थे दोस्तों मैक, तो मैक की टोली, मैक नाम के अंग्रेज थे और उनकी टोली ने इस हिमनद पर भ्रमण किया था। उसके पश्चात ही इस हिमनद को मई कोटली हिमनद कहा गया। धीरे धीरे इसे मैकतोली हिमनद में इसका नाम चेंज हो गया। तो आपको यह पॉइंट याद रखना है, मई कोटली हिमनद, मैकतोली हिमनद दोनों बागेश्वर जनपद में ही स्थित हैं। साथ ही साथ बागेश्वर के अन्य अन्य हिमनद है, अगर आप नोट करना चाहते हैं तो इसकी ट्रिक है मैक पी सु सु, ठीक है। मैकतोली ग्लेशियर, कफनी ग्लेशियर, सुंदरढूंगा ग्लेशियर और सुखराम ग्लेशियर, यह सभी बागेश्वर जनपद में ही स्थित हैं। अगला है कि कंठी नामक आभूषण शरीर के किस अंग में पहना जाता है? तो कंठी नामक आभूषण दोस्तों गले में पहना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। साथ ही साथ गले में पहने जाने वाले अन्य आभूषण है हमेल, चरियो, चवन्नी माला, हंसुली, गुलबंद तथा रामनवमी। अब दोस्तों हमेल के बारे में एग्जाम में भी पूछा गया है कि हमेल आभूषण शरीर के किस भाग में पहना जाता है, तो यह पहना जाता है गले में। साथ ही साथ चवन्नी माला भी गले में, चरियो भी गले में, गुलबंद भी गले में, रामनवमी भी गले में तथा हंसुली भी गले में ही पहनी जाती है। अगला प्रश्न है कि सूर्य भगवान की एकमात्र वामन अवतार में मिली प्रतिमा किस स्थान से प्राप्त हुई है? तो बमन सुवाल नामक स्थान से प्राप्त हुई है सूर्य भगवान की एकमात्र वामन अवतार में मिली प्रतिमा। अब बात करते हैं कि बमन सुवाल गांव कहाँ स्थित है, इंपोर्टेंट है, यह है अल्मोड़ा जनपद में स्थित। तो अल्मोड़ा जनपद में स्थित बमन सुवाल गांव से सूर्य भगवान की एकमात्र वामन अवतार में प्रतिमा प्राप्त हुई है। साथ ही साथ अल्मोड़ा में ही स्थित दोस्तों कटारमल सूर्य देवता मंदिर उत्तराखंड के प्रमुख सूर्य मंदिरों में से एक है। कोसी नदी के किनारे राजा कटारमल के द्वारा इस मंदिर का निर्माण कराया गया था। क्या? कटारमल सूर्य मंदिर। और वामन अवतार की प्रतिमा मिली है बमन सुवाल अल्मोड़ा नामक स्थान से। और दोस्तों वर्तमान में यह जो मूर्ति है यह अल्मोड़ा संग्रहालय में स्थित है। तो यह पॉइंट भी आपको याद रखना है। अब थोड़ा सा एक इससे हट के दोस्तों एक फैक्ट है कि यशोधर मठपाल की पुस्तकों में दोस्तों छह अलग अलग प्रकार की सूर्य की प्रतिमाओं को दर्शाया गया है, जिसमें से चार प्रतिमाएं बागेश्वर से प्राप्त हुई हैं। तो यह पॉइंट भी आपको याद रखना है कि यशोधर मठपाल की पुस्तकों में छह अलग अलग प्रकार के सूर्य की प्रतिमाओं को भी दर्शाया गया है। यह प्रश्न एग्जाम में पूछा जाता है इनडायरेक्टली कि किस की पुस्तकों में छह अलग अलग प्रकार की सूर्य प्रतिमाओं को दर्शाया गया है जो कि उत्तराखंड से प्राप्त हुई हैं, तो वह है यशोधर मठपाल की पुस्तकों में। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है कि Tehri Garhwal motors owners corporation limited की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो यह प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो 1950 ईस्वी में हुई थी दोस्तों Tehri Garhwal motor owners corporation limited की स्थापना। डायरेक्टली आपको याद रखना है। अब थोड़ा सा इसी से रिलेटेड दोस्तों कुमाऊं मोटर ऑनर्स यूनियन यानी कि के एम ओ यू और G M O U. K M O U होती है Kumaon motors owners union limited. ठीक है, के एम ओ यू या फिर Kumaon owners union limited K M O U की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में अल्मोड़ा में। ठीक है, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में, सॉरी, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में के एम ओ यू की स्थापना हुई थी काठगोदाम में। और किसके प्रयासों के फलस्वरूप के एम ओ यू की स्थापना हुई थी, यह भी प्रश्न पूछा जाता है। तो गोविंद बल्लभ पंत जी के प्रयासों से सर्वप्रथम के एम ओ यू की स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में काठगोदाम हल्द्वानी में हुई थी। ठीक है, और अट्ठा उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में दोस्तों यह कुमाऊं की मतलब सबसे प्रमुख एक लिमिटेड कंपनी बन गई, गाड़ियों से संबंधित सबसे प्रमुख बस कंपनी बन गई उन्नीस सौ सतासी में। तो के एम ओ यू की स्थापना के बारे में आपको याद रखना है कि स्थापना कब हुई थी दोस्तों, उन्नीस सौ उनतालीस में के एम ओ यू की स्थापना हुई थी। आगे बात करते हैं G M O U, Garhwal motors owners union limited, यह भी बसों से संबंधित है और जी एम ओ यू की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ इकतालीस में कोटद्वार पौड़ी में। ठीक है, तो यह पॉइंट भी आपको याद रखना है। तो तीनों एक बार रिकॉल कर लेते हैं। Tehri Garhwal motors owners corporation limited की स्थापना कब हुई थी? 1950। K M O U Kumaon motors owners union की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतालीस, गोविंद बल्लभ पंत जी के प्रयासों से। और G M O U Garhwal motors owners union की स्थापना कब हुई थी? तो यह हुई थी 1941 में कोटद्वार के पौड़ी में। तो I hope आप लोगों को ये तीनों पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों कि प्रसिद्ध अस्कोट आराकोट यात्रा अभियान का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो आपके ऑप्शन है सामाजिक मेल मिलाप, सामाजिक समन्वय, सांस्कृतिक संबंध तथा उत्तराखंड के गांवों को जानना। ठीक है, तो यह सभी उद्देश्य थे अस्कोट आराकोट यात्रा अभियान के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं अस्कोट आराकोट यात्रा अभियान की। तो दोस्तों यह यात्रा प्रत्येक 10 वर्ष बाद आयोजित की जाती है और पिथौरागढ़ जनपद की नेपाल सीमा से सटे पांगू गांव से इस यात्रा की शुरुआत होती है। तो यह पॉइंट आपको नोट करते हुए चलना है कि अस्कोट आराकोट यात्रा प्रत्येक दस और दस वर्षों में आयोजित की जाती है, दस सालों के अंतराल के पश्चात आयोजित की जाती है और नेपाल सीमा से सटे पांगू गाँव जो कि धारचूला में स्थित है से इस यात्रा की शुरुआत की जाती है और सर्वप्रथम 25 मई 1974 से, ठीक है, तो आप यह पॉइंट याद कर लीजिएगा कि 25 मई 1974 से इस यात्रा की शुरुआत हुई थी, जिसके प्रमुख उद्देश्य थे सामाजिक मेल मिलाप, उत्तराखंड को जानो, गांवों को पहचानो, सामाजिक समन्वय, सांस्कृतिक संबंध।
अब दोस्तों अस्कोट आराकोट यात्रा या अभियान के बारे में सर्व मतलब सबसे अधिक जानकारी जो देते हैं वो देते हैं हमारे शेखर पाठक, ठीक है। शेखर पाठक के द्वारा अस्कोट आराकोट यात्रा अभियान के बारे में काफ़ी जानकारियाँ दी गई हैं और शेखर पाठक को ही कहा जाता है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हिमालय। तो यह प्रश्न भी आप नोट कर लीजिएगा, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हिमालय किसे कहा जाता है? तो शेखर पाठक को कहा जाता है। उन्होंने अस्का अस्कोट आराकोट की 1000 मीटर की पैदल यात्रा करी हुई है और अस्कोट आराकोट यात्रा अभियान के बारे में भी सर्वाधिक जानकारियां जो हमें मिलती है शेखर पाठक की पुस्तकों से ही मिलती है। अब दोस्तों अस्कोट आराकोट यात्रा से ही एक अलग यात्रा भी है दोस्तों, श्रीनगर गोपेश्वर अभियान। तो और दोस्तों एक और पॉइंट नोट कर लीजिएगा कि अस्कोट आराकोट यात्रा को अस्कोट आराकोट अभियान नाम से भी जाना जाता है, जिसकी शुरुआत 25 मई 1974 को हुई थी। इसी अभियान से रिलेटेड एक और अभियान है दोस्तों, श्रीनगर गोपेश्वर अभियान, जो कि 1975 में स्टार्ट हुआ था। तो अगर आप यह प्रश्न भी नोट करना चाहते हैं तो कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों आप लोगों को मैं एक बात बता दूं कि अगर आप हमारे उत्तराखंड के ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो इन दो नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं, seven four one seven five four zero six one six और nine four double one five nine five zero eight zero. आपको मैं बता दूं दोस्तों कि उत्तराखंड के लगभग लगभग सभी एग्जाम्स में 40 नंबर की Uttarakhand Gk से संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जो कि उत्तराखंड के या फिर सिलेक्शन की की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं। ऐसा माना जाता है कि यह उत्तराखंड के 40 क्वेश्चन ही यह तय करते हैं कि आपका उत्तराखंड एग्जाम में सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो अगर आप उत्तराखंड के ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं, हमसे संपर्क करना चाहते हैं, तो आप इन दो नंबरों पर हमसे संपर्क कर लीजिएगा। 15 सितंबर से हमारा दूसरा बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसकी फीस रहेगी आपकी दोस्तों पच्चीस सौ रुपये। पाँच से छः महीने का कोर्स होगा और अलग अलग प्रकार की 10 या 15 से अधिक किताबों से संकलन करके आपको यह नोट्स दिए जाएंगे। तो अगर आप इस कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो इन नंबरों पर संपर्क कर लीजिएगा। साथ ही साथ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक पीडीएफ का लिंक दूंगा, उससे आप इस कोर्स के बारे में और इसके टॉपिक्स के बारे में अधिक जानकारियाँ भी प्राप्त कर सकते हैं। और साथ ही साथ उसमें आपको 25 प्रैक्टिस सेट्स भी मिलेंगे, 2000 से ज़्यादा वन लाइनर प्रश्न मिलेंगे बिल्कुल नए और फ्रेश। साथ ही साथ हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिंदी तथा अन्य पुस्तकों की पीडीएफ भी मिलेंगी और उत्तराखंड का एक संपूर्ण कोर्स भी आपको दिया जाएगा, जिससे आप एग्जाम आसानी से क्लियर कर लें। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18। तो क्वेश्चन नंबर 18 है कि चैतू और माणकू नामक चित्रकारों ने किस शासक के समय अपनी सेवाएं दी थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सुदर्शन शाह, ऑप्शन सी, कि चैतू व माणकू नामक चित्रकारों ने सुदर्शन शाह के समय में अपनी सेवाएं दी थी। चैतू और माणकू कौन थे दोस्तों? यह दो चित्रकार थे जिनको मौलाराम के शिष्य भी जाना जाता है। तो मौलाराम के शिष्य कौन थे? चैतू और माणकू थे, जो कि सुदर्शन शाह के दरबार में जिन्होंने अपनी सेवाएं दी थी। थोड़ा सा जान लेते हैं सुदर्शन शाह के बारे में कि यह टिहरी राजवंश के प्रथम राजा थे और परमार राजवंश के पचपनवें। तो यह प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है कि सुदर्शन शाह टिहरी राजवंश या परमार राजवंश के कौन से राजा थे? टिहरी राजवंश के थे प्रथम और परमार राजवंश के थे पचपनवें राजा। अभी हाल ही में 25 नवंबर वाले एग्जाम में यह प्रश्न भी पूछा गया था, ठीक है।
और दोस्तों इनकी एक रचना है प्रसिद्ध सभासार, जिसमें इन्होंने खुद को सूरत नामक कवि भी कहा है। तो सभासार ग्रंथ की रचना किसने करी थी? तो वह भी करी थी सुदर्शन शाह जी ने ही। अगला हमारा प्रश्न है कि उत्तराखंड सरकार ने वाल्मीकि अंबेडकर आवास योजना का आरंभ कब किया था? तो सन 2001 में इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सन 2001 में अंबेडकर आवास योजना का प्रारंभ किया था उत्तराखंड सरकार ने। अगला और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों इस टेस्ट सीरीज का कि बद्रीनाथ के लिए गाड़ू घड़ी यात्रा प्रारंभ होती है तो कहाँ से प्रारंभ होती है, यह पूछा गया है। दोस्तों टिहरी से प्रारंभ होती है बद्रीनाथ के लिए गाड़ू घड़ी यात्रा। और दोस्तों टिहरी राजवंश से ही इस रा, इस यात्रा का काफ़ी पौराणिक संबंध रहा है और ऐसा माना जाता है कि आज तक भी गाड़ू घड़ी यात्रा टिहरी से लेकर बद्रीनाथ तक आयोजित की जाती है। अब इसका थोड़ा सा आपको मतलब बता देता हूँ कि गाड़ू घड़ी का मतलब क्या होता है। तो गाड़ू घड़ी का मतलब होता है तेल कलश, तो इसे तेल कलश यात्रा के नाम से भी जाना जा सकता है। ऐसा माना जाता है दोस्तों कि टिहरी महारानी के नेतृत्व में नरेंद्र नगर राज दरबार से सुहागन महिलाएं बद्रीनाथ के अभिषेक हेतु तिल का तेल घड़े में भरकर ले जाती थी। इसी कारण इस यात्रा को गाड़ू घड़ी यात्रा के नाम से भी जाना जाता है। और टिहरी से यह प्रारंभ होती है और बद्रीनाथ तक टिहरी राजवंश में ऐसा माना जाता है कि जो हमारा नरेंद्र नगर का राज दरबार था वहीं से सुहागन महिलाएं बद्रीनाथ के अभिषेक हेतु या भगवान बद्रीनाथ के स्नान हेतु तिल का तेल कलश में भरकर इस यात्रा को करा करती थी। और आज भी यह यात्रा अपने लिए काफ़ी प्रमुख है। अगला हमारा प्रश्न है इक्कीसवां कि हिमालय दिवस पुस्तक के लेखक कौन है, और आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको इसका आंसर खुद बताना है। इसके आगे के क्वेश्चंस को हम दोस्तों कभी अगले पार्ट्स में कवर अप करेंगे। तो आई होप आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। और अगर आप हमारे उत्तराखंड के ऑनलाइन कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर संपर्क करें तथा पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जा रहा है, आप उस पर पढ़ सकते हैं। और पच्चीस सौ रुपये आपके पाँच से छः महीने की फीस होगी, जिसमें आपको 25 प्रैक्टिस सेट्स दिए जाएंगे। 25 प्रैक्टिस सेट के साथ साथ ही जो हमारी Hindi, geography, political science, history जो अलग टॉपिक्स होंगे, साथ ही साथ करंट अफेयर्स, वह सभी आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे पीडीएफ के माध्यम से। और उत्तराखंड का कोर्स आप लोगों का ऐसे ही यूट्यूब में वीडियोज़ के माध्यम से चलेगा। So thank you friends, thanks for watching this video.